Welcome to the Tar Education friends. Tar Education के Daily Current Affairs क्लास में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 29 जून 2021। देखेंगे अब तक का सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपके आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF डाउनलोड करने के लिए आप tar education के वेबसाइट पर जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। साथ ही आप social media platforms WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, Instagram से भी जुड़ सकते हैं। लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से भी आपको सभी अपडेट्स रेगुलर मिलते रहेंगे। क्वेश्चंस Hindi English दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास पूरा देखें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और क्लास यदि परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर करके tar education का हेल्प करें। आपके सहयोग से ही tar education आगे बढ़ सकता है। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, recently who has become the first Indian swimmer to qualify for Tokyo Olympics. हाल ही में कौन टोक्यो ओलंपिक हेतु क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय तैराक बन गए हैं? वैसे तो बहुत प्लेयर्स भारत से क्वालिफाई कर गए हैं टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने के लिए, लेकिन तैराकी से ये पहले ऐसे प्लेयर हैं जो क्वालिफाई किए हैं। क्या नाम है इनका? तो इसका सही जवाब है साजन प्रकाश। ये भारत भारत के पहले ऐसे भारतीय तैराक बन गए जो टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर गए। और टोक्यो ओलंपिक अगले महीने अर्थात जुलाई में जापान के टोक्यो में ही आयोजित होने वाला है। और ओलंपिक गेम्स जो है आईओसी के द्वारा आयोजित कराए जाते हैं, अर्थात इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। इसके बारे में देखते हैं। स्थापना 23 जून 1894, बहुत पुरानी संस्था है ये, ऑर्गेनाइजेशन है, कमेटी है। हेडक्वार्टर इसका लॉजेन जो कि स्विट्जरलैंड में है। प्रेसिडेंट इसके थॉमस बाक हैं। चलिए अब बाकी ऑप्शन देखते हैं। रेखा मेनन, ये हाल ही में नेस्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन नियुक्त की गई हैं, रेखा मेनन, इसलिए न्यूज में है। और अर्जन सिंह भुल्लर, ये mix martial artist world champion जीतने वाले पहले भारतीय कैनेडियन व्यक्ति हैं, ये भी न्यूज में हाल ही में रहे हैं। अजंता नियोग, ये हाल ही में असम राज्य की पहली महिला वित्त मंत्री के रूप में शपथ इन्होंने लिया है, अजंता नियोग। तो इस प्रश्न से इतने फैक्ट्स मिले आपको। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस दिन अंतर्राष्ट्रीय सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम दिवस अर्थात इंटरनेशनल एमएसएमई डे मनाया गया? तो इसका सही जवाब है 27 जून को। थीम क्या रहा है इसका? तो थीम है इसका अंतर्राष्ट्रीय एमएसएम इंटरनेशनल एमएसएमई डे का key to an inclusive and sustainable recovery, ये रहा थीम इसका। थीम अक्सर पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। एमएसएमई अर्थात इसका फुल फॉर्म मालूम ही आपको, एमएसएमई अर्थात micro small and medium enterprise. MSME जो है विकास लक्ष्यों को पूरा करने में अहम योगदान निभाता है और विभिन्न अर्थशास्त्रियों का एक रिपोर्ट के अनुसार ऐसा डाटा पाया गया है कि जीडीपी का 50% एमएसएमई से ही पूरा होता है और लगभग 70% एम्प्लॉयमेंट जो है रोजगार एमएसएमई से ही प्राप्त होता है। और यह दिवस दिवस संयुक्त राष्ट्र के पहल पर प्रत्येक वर्ष 27 जून को मनाया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र के बारे में देख लेते हैं। यूनाइटेड नेशन, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क है और सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस हैं। और एंटोनियो गुटेरस जो कि ये सेक्रेटरी जनरल हैं यूनाइटेड नेशन का, तो इनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ाया गया है, तो ये न्यू अपॉइंटमेंट भी होगा समझिए, तो इसको ध्यान रखेंगे क्योंकि फिर से ये न्यू अपॉइंटमेंट में आ गया क्योंकि कार्यकाल इनका बढ़ाया गया है। अब चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। 21 जून को क्या मनाया गया? तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया गया है और इसका थीम क्या था? योगा फॉर वेलनेस। 21 जून को एक और महत्वपूर्ण दिन है, विश्व संगीत दिवस 21 जून को ही मनाया गया। और एक और दिन है विश्व मानवतावादी दिवस, ये भी 21 जून को ही मनाया गया था। तो इतने दिवस महत्वपूर्ण जो हैं 21 जून को ही हैं, ध्यान रखेंगे। 20 जून को हाल ही में विश्व शरणार्थी दिवस मनाया गया, बीस, बीस जून को। इसका थीम था together we heal learn and shine. 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस हाल ही में मनाया गया है। इसका थीम था give blood and keep the world beating. चलिए ये रहा इस प्रश्न में इतने फैक्ट्स। नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने भारत के अटॉर्नी जनरल का कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया है। तो वर्तमान में अभी अटॉर्नी जनरल हैं कौन जिनका कार्यकाल बढ़ाया गया है? तो इसका सही जवाब है के के वेणुगोपाल। तो देखिए ये पहले से थे ही, कार्यकाल बढ़ गया है, तो ये न्यू अपॉइंटमेंट फिर से इनको इसको समझा जाएगा और ये न्यूज़ में आ गया तो एग्जाम्स में आने के ज़्यादा चांस रहते हैं, तो ध्यान रखेंगे। फिर से अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल हुए हैं, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। के के वेणुगोपाल जो हैं अब इस पद पर 30 जून 2022 तक बने रहेंगे। और अटॉर्नी जनरल क्या होते हैं? तो ये भारत भारतीय अटॉर्नी जनरल जो हैं केंद्र सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार होते हैं। समझ गए इस बात को। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। करीम खान, ये क्यों न्यूज में रहे हैं? ये भी कोई ना कोई अपॉइंटमेंट से है। तो करीम खान को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय अर्थात ICC international court of crime court, international crime court, इसका फुल फॉर्म होगा अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय। इसके मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त हुए हैं करीम खान, और ये करीम खान एक ब्रिटिश वकील हैं। अनूप चंद्र पांडे, ये इनको हाल ही में चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। अनूप चंद्र पांडे। चुनाव आयोग के बारे में कुछ देख लेते हैं, क्योंकि चुनाव आयोग में एक मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं और दो चुनाव आयुक्त होते हैं, जिसमें से एक तो मुख्य चुनाव आयुक्त ऐसे अभी हैं सुशील चंद्रा, और दो अन्य चुनाव आयुक्त जो होते हैं उसमें से एक तो हो गए अनूप चंद्र पांडे और एक हैं राजीव कुमार, तो ये ध्यान रखेंगे। और चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को, और इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली है। तो इसी एक ऑप्शन में भी आपको इतने फैक्ट्स मिले। चलिए, सत्य नडेला ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ थे, अब इन्हें माइक्रोसॉफ्ट का चेयरमैन भी नियुक्त कर दिया गया है, तो ये ध्यान रखेंगे आप लोग। और ये एक भारतीय हैं सत्य नडेला, जो इतनी बड़ी कंपनी की चेयरमैन अब बन गए हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में जारी पुस्तक fiercely female the Dutee Chand story किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका सही जवाब है सुदीप चंद, सुदीप मिश्रा। सुदीप मिश्रा एक जाने माने पत्रकार हैं और यह पुस्तक जो है ये fierce, fiercely female the Dutee Chand story, ये भारत की समलैंगिक एथलीट जो कि दुती चंद हैं के बारे में विस्तृत जानकारी देता है, उनकी पूरी बचपन से लेकर अब तक की जो भी भाग दौड़ रही ज़िंदगी की और कैसे इस इतने बड़ी एथलीट बने, इसी के बारे में इस पुस्तक में चर्चा किया गया है। तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? सुदीप मिश्रा, और ये एक पत्रकार हैं, जाने माने पत्रकार हैं। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। रस्किन बॉन्ड, इन्होंने भी कोई ना कोई पुस्तक लिखा होगा, क्योंकि मैं जो भी ऑप्शन रखता हूँ प्रश्न के हिसाब से ही रखता हूँ, ताकि आप, और वो भी ऑप्शन सभी हाल फिलहाल से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि ये क्लास है करंट अफेयर का, तो आपको करंट अफेयर, स्टैटिक्स और अन्य फैक्ट्स जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा रिलेटेड मिल पाएँ, तो उसी हिसाब से मैं ऑप्शन रखता हूँ। तो चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। रस्किन बॉन्ड ये हाल ही में एक पुस्तक लिखे हैं, क्या नाम है? All time favourite for children, ये रस्किन बॉन्ड लिखे हैं। और रस्किन बॉन्ड ब्रिटिश मूल के एक भारतीय लेखक हैं। ताहिरा कश्यप, इन्होंने हाल ही में एक पुस्तक लिखा है, उसका नाम है the seven signs of being a mother, ये ताहिरा कश्यप ने लिखा है। और रवि शास्त्री, इन्होंने भी हाल ही में एक पुस्तक लिखा है, नाम है star gazing the players in my life, ये रवि शास्त्री ने लिखा है। और रवि शास्त्री कौन है? तो भारतीय क्रिकेट टीम का कोच हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किसे राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड अर्थात एनडीडीबी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है मिनेश शाह। मिनेश शाह पहले से ही इसी संस्था अर्थात राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड में कार्यकारी निदेशक भी हैं, अब इनको अध्यक्ष बना दिया गया है। क्या नाम है? मिनेश शाह।
तो एनडीडीबी के बारे में देख लेते हैं, अर्थात नेशनल डेयरी विकास बोर्ड, English में देखें तो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आनंद, गुजरात में। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। अब्दुल्ला शाहिद, ये क्यों न्यूज में रहे हैं? तो ये संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं अब्दुल्ला शाहिद, और ये मालदीव के विदेश मंत्री हैं। इन्हीं को बनाया गया है संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष। एम आर कुमार, ये एल आई सी में एल आई सी के चेयरमैन हैं, जो कि पहले से भी थे। इनका कार्यकाल अगले नौ महीने के लिए फिर से बढ़ा दिया गया है एम आर कुमार का। तो न्यू अपॉइंटमेंट में न्यूज में आ गया, तो इसको याद रखना जरूरी है। और जगन्नाथ विद्याधर मोहपात्र, ये केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड अर्थात C B D T, central board direct taxes, तो इसके अध्यक्ष अतिरिक्त प्रभार इनको दिया गया है, तो अध्यक्ष मतलब ये बने हैं। तो क्या नाम है इनका? जगन्नाथ विद्याधर मोहपात्रा। तो ये सब फैक्ट सबको मिले इसमें। दोस्तों क्लास आज काफ़ी लेट हो गया है, तो इसमें आज क्वेश्चन तो बहुत हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं करंट अफेयर्स के, लेकिन MCQs फॉर्म में पाँच ही क्वेश्चन मैं फॉर्म किया हूँ। बाकी अन्य जो भी क्वेश्चंस हैं और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सभी, तो उसको मैं वन लाइनर फॉर्म में यहाँ पे लाया हूँ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ ही। तो क्योंकि समय की कमी थी और काफ़ी लेट हो गया है आज का क्लास, तो चलिए यहाँ से वन लाइनर फॉर्म में फटाफट देख लेते हैं। हाल ही में स्टायरियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब किसने जीता है? तो मैक्स वर्स्टैपेन, ये रेडबुल के रेसिंग ड्राइवर हैं और ये बेल्जियम और डच के नागरिक हैं, वहाँ दोनों के हैं। तो इन्होंने जीता है स्टायरियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 मैक्स वर्स्टैपेन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में जारी पुस्तक anomalies in law and justice के विमोचन भारत के मुख्य न्यायाधीश जो कि एन वी रमन्ना है के द्वारा किया गया। तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? R V Ravindran. R V Ravindran supreme court के पूर्व न्यायाधीश हैं, उन्होंने ही ये पुस्तक लिखा है anomalies in law and justice. Anomalies मतलब होता है विसंगतियाँ। तो इस पुस्तक के बारे में और देखते हैं। यह पुस्तक जो है वर्तमान भारत में वर्तमान कानून व्यवस्था में कमियों और उनमें बदलाव की ज़रूरत को बतलाता है, इसी पर आधारित ये पुस्तक है और ये वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना के द्वारा इसको विमोचन किया गया है। चलिए सुप्रीम कोर्ट से संबंधित है ये दोनों व्यक्ति, इसके बारे में देख लेते हैं कानून व्यवस्था से। तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में देखते हैं। एन वी रमन्ना नए मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं हाल ही में। सर्वोच्च न्यायालय, इसकी स्थापना कब हुई है सुप्रीम कोर्ट की? 26 जनवरी 1950। वर्तमान में भारत में कुल 25 हाई कोर्ट्स हैं और भारत का 25वां हाई कोर्ट जो है आंध्र प्रदेश की अमरावती में स्थापित किया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इसको ध्यान रखेंगे आप। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में किसे भारत का नया कार्यवाहक केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अर्थात सीवीसी नियुक्त किया गया है, तो सुरेश एन पटेल। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, किसे भारत का नया कार्यवाहक हैं, एक्टिंग है, हालांकि परमानेंट कोई आएंगे लेकिन जब तक नहीं आते हैं आपसे परीक्षा में ये पूछा जा सकता है, तो ध्यान देंगे इस पर। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अर्थात सीवीसी नियुक्त किया गया है किनको? सुरेश एन पटेल। सीवीसी अर्थात सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। स्थापना इसका 1964 में हुआ है, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च अर्थात इंडरा के द्वारा वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत का विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है? तो ये 9.6%। इंडिया रा अर्थात इंडिया रेटिंग्स है, ये भारतीय रेटिंग एजेंसी है, ध्यान रखेंगे। ऑप्शंस अगर हम रखे होते तो इसके अलावा दो चार ये अनुमान जो है अन्य रेटिंग एजेंसियों का मैं बताता, लेकिन आज इतना क्लास लेट हो गया है इसके कारण कुछ क्वेश्चन ही मैं ऑप्शन में लाया हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा इधर फिर वन लाइनर में आज भर देखते हैं, कल से फिर सही, सभी चीज़ सही हो जाएंगे। हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य बन गया? ये रिपीटेड क्वेश्चन है, कल मैंने इसको करा दिया था तो इंपॉर्टेंट प्रश्न था इसलिए मैं दोबारा से रख दिया। कुछ लोग हो सकता है कल क्लास ना किए हों। भारत का कौन सा राज्य पहला रेबीज मुक्त राज्य बन गया है? तो ये गोवा बन गया है। गोवा की राजधानी पणजी है। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं, गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में किस भारतीय तीरंदाज ने तीरंदाजी विश्व कप 2021 में स्वर्ण पदक जीता है? तो इनका नाम है अभिषेक वर्मा। तीरंदाजी विश्व कप 2021 का आयोजन फ्रांस के पेरिस में हो रहा है, तो ये वेन्यूज से संबंधित है, ये पूछा भी जाता है। आई आई I S S F अर्थात the international shooting sports federation ये गेम आयोजित कराता है। इसकी स्थापना 1907 अर्थात 1907 में, हेडक्वार्टर म्यूनिख जर्मनी में इसका है। प्रेसिडेंट व्लादिमीर लिसिन हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में कौन क्रिकेट के सभी प्रारूपों में पदार्पण करने वाली सबसे कम उम्र की पहली भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी बन गई हैं? तो ये हैं शेफाली वर्मा। ये 17 वर्ष कुछ महीने के अभी हैं और ये सबसे कम उम्र के भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी बन गई हैं, वो भी महिला में। और ये क्रिकेट के सभी फॉर्म में डेब्यू कर चुके हैं अर्थात पदार्पण कर चुके हैं। तो शेफाली वर्मा है ये। और उससे संबंधित क्रिकेट जो भी है इंडिया में बीसीसीआई आयोजित कराता है, तो इसके बारे में देख लेते हैं। बीसीसीआई अर्थात board of control for cricket in India, इसकी स्थापना fourth of December 1928, president Sourav Ganguly हैं और सेक्रेटरी जनरल जय शाह हैं, जो कि वर्तमान में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के पुत्र हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में जारी world's most expensive city report के अनुसार विश्व का कौन सा शहर कामगारों के लिए सबसे महंगा शहर बन गया है? तो ये अश्गाबात। ये भी क्वेश्चन जो है रिपीटेड है, कल ही मैं करा चुका हूँ इसको, अच्छा क्वेश्चन था, इसको रिपीटेड मैं कर दिया हूँ ताकि आपको फिर से रिवीजन हो जाए।
तो ये world most expensive city report के अनुसार कौन सा शहर, विश्व का कौन सा शहर कामगारों के लिए सबसे महंगा शहर बन गया है? तो अश्गाबात। अश्गाबात तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है। इस सूची में मुंबई अठहत्तरवें, दिल्ली एक सौ सत्रहवें, कोलकाता एक सौ इक्यासीवें स्थान पर हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन है ये शायद। हाल ही में विश्व बैंक ने केरल राज्य में हरित एवं सुदृढ़ विकास हेतु कितनी सहायता राशि की मंजूरी दी है? तो ये 125 मिलियन डॉलर की राशि विश्व बैंक और भारत सरकार के बीच हुआ है समझौता केरल राज्य के लिए हरित और सुदृढ़ विकास के लिए केरल के लिए हुआ है। इसके बारे में देख लेते हैं। राजधानी कैपिटल तिरुवनंतपुरम, सीएम मुख्यमंत्री पिनरई विजयन है, गवर्नर राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान है। वर्ल्ड बैंक से हुआ है तो उसके बारे में भी देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक की स्थापना चौदह सॉरी जुलाई 1944 में, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट्स में है और प्रेसिडेंट डेविड मलपास हैं और एक अमेरिकन हैं। और अब तक जो भी वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट बने हैं वो सभी अ, अमेरिकन ही हैं, अमेरिकन ही बनाए जाते हैं अब तक। और वर्ल्ड बैंक में मेंबर्स कितने हैं, मेंबर्स कंट्री कितने हैं, 189। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे आज का देखते हैं। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, हाल ही में जारी इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2021 में किस राज्य के द्वारा सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट राज्य का पुरस्कार जीत गया है? अर्थात फिर से देख लीजिए, इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में किस राज्य के द्वारा सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट राज्य का पुरस्कार जीता गया है? तो इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर देंगे। साथ में कोई सुझाव, क्लास में कोई बदलाव चाहते हैं तो इसकी भी फीडबैक आप लोग कमेंट में जरूर दें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आपको परीक्षा उपयोगी लगा होगा। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा अन्य ग्रुप्स और दोस्तों के साथ शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें, और पहले से सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और बेल आइकन साथ में ज़रूर दबा दें जिससे आगे आने वाले सभी महत्वपूर्ण क्लास के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए, ये रहा आज का क्लास। ऑल द बेस्ट।